नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के उपराष्ट्रपति बनने की चर्चा अब सुर्खियों में बनी हुई है। इस पर जो है अब JDU के नेताओं का भी बयान सामने आया है। हालांकि इससे पहले जो है तेजस्वी यादव ने भी इस पर बयान दे दिया है, लेकिन अब जो है JDU के नेताओं का भी बयान सामने आने लगा है। JDU के प्रदेश महासचिव डॉक्टर निहोरा प्रसाद ने बताया है कि Bihar में राजनीतिक गलियारों में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर खूब चर्चा हो रही है कि अब वो मुख्यमंत्री नहीं बने रहना चाहते हैं, बल्कि अब उनकी निगाहें भारत, भारत के उपराष्ट्रपति बनने की इच्छा है। आपको बता दें कि इस मसले को लेकर Bihar सरकार के मंत्री श्रवण कुमार के बाद अब JDU के वरिष्ठ नेता एवं प्रदेश महासचिव एवं प्रवक्ता डॉक्टर निहोरा प्रसाद ने बताया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को Bihar की जनता की सेवा की जरूरत है। साथ ही उन्होंने आगे कहा है कि इस पर जो बातें हो रही है वह पार्टी का स्टैंड नहीं है। उन्होंने जोर देते हुए कहा है कि Bihar में जिस तरह से उन्होंने विकास का कार्य किया है उसको लेकर Bihar की जनता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अभी काम करते हुए देखना चाहती है। और उन्होंने बताया आगे कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अभी Bihar को जो है नीतीश कुमार की जरूरत है और वह उपराष्ट्रपति नहीं बनेंगे। क्या कुछ कह रहे हैं JDU के प्रदेश महासचिव डॉक्टर निहोरा प्रसाद, आप सुनिए।
क्या राजनीतिक चर्चाएं हो रही है यह तो मुझको नहीं जानकारी है, लेकिन यह मैं ज़रूर कह सकता हूं कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की Bihar में अभी आवश्यकता है। जिस प्रकार Bihar में इन्होंने काम किया है और का आने वाले दिनों में भी Bihar में काम करना है, तो ऐसे मुख्यमंत्री की आवश्यकता Bihar को आगे ले जाने, आगे बढ़ाने में ज़रूरी है। अब बहुत सारी चर्चाएं चलती हैं, कभी कहा जाता है कुछ, कभी कुछ कहा जाता है, लेकिन आज भी Bihar के लोग चाहते हैं कि नीतीश कुमार Bihar के मुख्यमंत्री बने रहें ताकि Bihar और आगे बढ़ सके और विकसित हो सके। मैं यही जानता हूँ।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।